Hello friends, welcome to physics time. So this is the fifth video of the htet 2020. इसमें हम htet 2020 जो अभी हुआ है उसी का सॉल्यूशन कर रहे हैं। आपको पता है फोर वीडियोस आ चुकी है जिसमें 130 तक क्वेश्चन सॉल्व हो चुके हैं। Now this is the fifth video, इसमें नेक्स्ट टेन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और प्रोबेबली आज ही मैं इसे ख़त्म कर दूंगी। तो उसके बाद मुझे बता देना कि कौन सा पेपर सॉल्व करवाना है। Dsssb का एक 2018 का पेपर है मेरे पास, केवीएस का पेपर है 2018 का, आरोही का पेपर है 2019 वाला, प्लस htet के भी दो तीन पेपर रह गए हैं जो मैंने सॉल्व नहीं किए हैं। सो, जिसकी वोट ज़्यादा होगी इसके बाद वो पेपर स्टार्ट करेंगे। Now coming to the point, now हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस। इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं जिससे हमें ये भी पता चल जाता है कि क्वेश्चंस लिए कहाँ से गए हैं, तो प्रोबेबली वहीं से मैं आपको जो क्वेश्चन सीरीज है वहाँ से क्वेश्चंस उठा लूँगी। तो इसमें जो 131 क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। इसमें बोला है कि एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर आपके पास जिसकी प्लेट का एरिया है ए, सेपरेशन है डी, और उसे एक बैटरी से ज्वाइन किया है जिसकी ईएमएफ है ई एंड इंटरनल रेजिस्टेंस है आर, जब वो t is equal to zero पे है, यानी टाइम के साथ साथ ये एक्सपोनेंशियली चेंज होते हैं। तो अब हमने क्या किया, एक प्लेन सरफेस एरिया लिया A by two parallel to the plate and situated symmetrically between them, उनके बीच में लगा दिया। तो अब हमें डिस्प्लेसमेंट करंट निकालना है। डिस्प्लेसमेंट करंट का सबसे पहले फॉर्मूला लिख लो, minus epsilon naught d phi by d t, ठीक है। माइनस नहीं आता शायद, यहाँ प्लस आता है, आई थिंक गलती से लिखा गया है, मतलब कुछ तो है इसका भी मैं बता दूंगी, प्लस या माइनस कैसे लिखा गया, there must be a mistake. तो यहाँ पर जो फाई ई है हमारा फ्लक्स जो होता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स, उसका फॉर्मूला क्या होता है, ई इंटू ए। अब देखो ई जो होता है, ई वो होता है वी बाई डी, यानी जितनी पोटेंशियल या ईएमएफ दी जा रही है। अब पोटेंशियल ईएमएफ कितनी दी जा रही है, एप्सिलॉन प्लस वो तो ये कितनी थी t is equal to zero पे, यानी एक्सपोनेंशियल चेंज होएगी, E minus T by R C, plus area कितना दिया हुआ है यहाँ पर जिसकी वजह से डिस्प्लेसमेंट करंट निकालना है, ए बाई टू। तो इसको हम पुट कर देंगे I D is equal to this, यहाँ क्या बच गया ए एप्सिलॉन टू डी, इनको बाहर निकाल देंगे, अंदर जो बचा है इसका हम क्या कर देंगे, डेरिवेटिव। तो डेरिवेटिव करके आ जाएगा हमारे पास ये। यहाँ पर epsilon naught A by D, ये क्या होता है हमारा सी, कैपेसिटर का फॉर्मूला है, ये बन गया, सी से सी कट गया, यहाँ अंदर क्या बच गया एप्सिलॉन टू बाई आर, और ये क्या है E minus T by R C. यहाँ पर हम सी का फॉर्मूला खोल लेंगे, सी का फॉर्मूला क्या होता है epsilon naught A by D. अगर यहाँ पर एप्सिलॉन नॉट की जगह एप्सिलॉन दिया है, क्योंकि यहाँ पर ब्रैकेट में लिखा हुआ है, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है परमिटिविटी एप्सिलॉन यूज करनी है, तो वो यूज कर लेना, तो दिस इज द फॉर्मूला आ जाता है। आई थिंक यहाँ माइनस प्लस का कोई ज़्यादा रोल नहीं है, माइनस प्लस का इग्नोर कर सकते हैं, और थोड़ा फॉर्मूले का ही रोल है। मैंने ये माइनस थोड़ा लगता है जल्दबाजी में लगा दिया। जो 132 है इसमें बोला है कि हमारे पास 5 बॉल्स दी है, तो इन 5 बॉल्स के ऊपर चार्ज निकालना है, जिन पे कुछ कंडीशंस दी हैं, कंडीशंस पढ़ के इस पे मत जाना, ये पेपर है तो पेपर किसी ने भी कैसे भी सॉल्व किया हो सकता है, मैं बताती हूँ कैसे। इन्होंने बोला है पहली condition, ball A attracts B and repel C. A जो है बी को अट्रैक्ट कर रही है, सी को रिपेल कर रही है, यानी ए और सी पे सेम चार्ज होना चाहिए, पहली बात, और बी पे उससे अलग, यानी दो कंडीशंस बनती है, plus minus plus minus plus minus, ये दो कंडीशंस ही हो सकती हैं इसकी। अब ऑप्शंस भी चेक करते रहो साथ साथ। अब देखो चार, पांचों के पांचों ऑप्शन, सॉरी चार ऑप्शंस दिए हैं, चारों ऑप्शंस में ये कंडीशन बन रही है। तो लेट्स सी, हम सेकंड पे मूव करते हैं। सेकंड कंडीशन में इन्होंने दिया है कि बॉल डी जो है वो बी को अट्रैक्ट करेगी, ठीक है, and has no effect on E, E पे कोई इफेक्ट नहीं होगा। इसका मतलब जो ई है वो न्यूट्रल है और जो डी है वो भी न्यूट्रल है। ऐसा क्यों? क्योंकि, अ, जब ये दोनों न्यूट्रल होंगे तभी इनका आपस में कोई इफेक्ट नहीं होगा। दूसरी चीज इन्होंने बोला है कि जो डी है वो बी को अट्रैक्ट करेगी, इसका मतलब बी, जो बी है, जो डी है उस पे पोटेंशियल ज़्यादा होना चाहिए एज कंपेयर टू बी। वो तो तभी हो सकता है ना, या तो जी माइनस हो इसके ऊपर। तो वैसे तो यहीं पे चार्ज सॉल्व हो गया, लेकिन थर्ड भी देख लो, a negatively charge rod attracts A and E. अब हमें ये पता चल गया था ई न्यूट्रल है, अब कोई नेगेटिव चार्ज रॉड ए और ई को क्या कर रही है, अट्रैक्ट कर रही है, यानी इस पे क्या हुआ पॉजिटिव, इस पे क्या हुआ नेगेटिव, इस पे क्या हुआ पॉजिटिव, ठीक है। ये क्या हो गया जीरो, ये तभी अट्रैक्ट नहीं करेंगे, ये हो गया जीरो। तो ऐसा देख लो कहाँ पर बन रहा है हमारा, ये बन रहा है हमारा ऑप्शन नंबर 1 में। ई हम पॉजिटिव ले सकते हैं वैसे, यहाँ ई पॉजिटिव होगा नहीं, ऑप्शन थर्ड ही सही है इसका आंसर, दोनों ही नेगेटिव, दोनों ही न्यूट्रल होंगे, पॉजिटिव लेके नहीं चलेगा काम। वन थर्टी थर्ड क्वेश्चन, इसमें बोला है कि एक जो चार्ज क्यू है होलोस्फीयर पे दिया हुआ है जिसका हमारा पोटेंशियल है 100 वोल्ट एट द सेंटर। उसके बाद यही सारा चार्ज हमने किस पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, एक सॉलिड स्फीयर पे, हमें उसके सेंटर पे पोटेंशियल निकालना है। इसका तरीका बताती हूँ। होलोस्फीयर पे जैसे हम पोटेंशियल निकालते हैं उसका फॉर्मूला होता है के क्यू बाई आर. अगर आपने कभी डेरिवेशन करवाई हो बच्चों को तो आपको पता होगा जो सॉलिड स्फीयर है उसके सेंट उसके सरफेस पे जो पोटेंशियल होता है three by two K Q by R होता है, और जो सॉलिड स्फीयर है उसी पूरा का पूरा जो है, मतलब ये है जो जितना सेंटर पे होगा उतना सरफेस पे होगा पोटेंशियल, क्योंकि चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। इसका हमें पता था ये कितना था, हंड्रेड वोल्ट हमें क्वेश्चन में दिया, तो इट बिकम्स वन फिफ्टी वोल्ट। ये डेरिवेशन ही है डायरेक्ट, आप देख सकते हो, प्लस टू की बुक में मिल जाएगी आपको। नाउ इसमें बोला है कि हमें एक प्लेन मिरर दिया है जिसमें इसकी परछाई दिख रही है यहाँ पर, तो हमें ये बताना है कि कितनी दूर दिखेगी। अब हमें जो सिखाया जाता है वो ये कि प्लेन मिरर में सपोज कोई चीज़ दो मीटर पे रखी है तो उसकी इमेज भी दो मीटर पे बनेगी। अब इसकी डेप्थ है जो वो एच हाइट पे है, एच दूरी पे है, तो क्या एच पे ही बनेगी? नहीं। अगर हम रिफ्लेक्शन का लॉ फॉलो करें तो इसकी एक एपरेंट डेप्थ होगी, जिस जो एपरेंट डेप्थ होगी सपोज इस पॉइंट पे है तो वो इसी पॉइंट पे दिखेगी। तो हमें ये निकालना है ये कितनी दूर है इससे, तभी हमें ये इतनी दूर पता चल जाएगा। देखो कैसे सॉल्व करेंगे। हमारे, हमें पता होता है real depth by apparent depth क्या होता है, म्यू। म्यू इसमें दिया हुआ है refractive index of the water. तो रियल डेप्थ कितनी है इसकी, रियल डेप्थ है डी, अपरेंट डेप्थ कितनी है वाई, सपोज वाई दिख रही है हमें। एक डेप्थ होती है कि हमें दो मीटर गहरा है, एक्चुअल में दो मीटर गहरा है, लेकिन हमें ऊपर से देखने पे एक मीटर गहरा लग रहा है, तो ये चीज़ है इसमें। This is equal to mu, तो वाई क्या आ गया डी बाई म्यू। अब हमें ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कितना दिखेगा, यहाँ से यहाँ दिख रहा है, यानी कितना एच में से अगर हम ये वाली चीज़ माइनस करते हैं और ये कितना हो गया वाई माइ डी माइनस वाई, और वाई क्या है डी बाई म्यू, तो इसको लिखेंगे तो ये आ जाएगा, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। जितना ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है उतना ही इमेज का डिस्टेंस होगा। 135 क्वेश्चन, बहुत इजी क्वेश्चन था ये। इसमें क्या बोला था, हमें टाइम पीरियड निकालना है किसका, एक बॉल का जिसका रेडियस स्मॉल आ रहा है और वो ऑसिलेट कर रही है जिसका रेडियस कैपिटल आ रहा है। चलो निकालते हैं कैसे।
हमें पता होना चाहिए कि टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है, 2 pi under root L by G. बाकी सब तो ठीक है, हमें एल नहीं पता कितना है। अब ये इस बॉल के, बाउल के अंदर है जिसका रेडियस है आर, और ये बॉल यहाँ पर बंधी हुई है, देखो ऐसे बंधी हुई है ये बॉल यहाँ पर इसके मिड से, ठीक है। ये पूरा डिस्टेंस कितना है आर, और ये जहाँ पर ये छूटा हुआ है थोड़ा सा, ये है स्मॉल आर, यानी लेंथ ऑफ द रोड कितना है, जिस स्ट्रिंग से वो झूल रही है उसकी कितनी है आर माइनस आर। तो एल क्या हो गया यहाँ पर, capital R minus small R, इसे पुट कर दो तो ये आ जाएगा हमारा टाइम पीरियड। हो गया। 136 क्वेश्चन, ये क्वेश्चन इसमें बोला है कि एक ट्रांसवर्स सिनुसॉइडल वेव है जो पॉजिटिव एक्सिस डायरेक्शन में स्पीड से घूम रही है, उसकी हमें क्या बोला है, ट्रांसवर्स डिस्प्लेसमेंट है 4 सेंटीमीटर, यानी वाई मैक्सिमम कितना है 4 सेंटीमीटर, और उसकी ट्रांसफर स्पीड है वी मैक्सिमम कितना है उसका 16 मीटर पर सेकेंड। हमें निकालनी है फ्रीक्वेंसी। देखो भाई फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है omega by 2 pi. Omega is the angular frequency, उसे निकाला जाता है V M by Y M से। ये फॉर्मूला यहाँ यूज हो रहा है, इसको इसमें पुट कर दो तो ये आ गया F is equal to V M by V M Y M by two pi. इनको पुट करोगे तो आपका आंसर आएगा 63.6 hertz, which is approximately equal to 64। 137 क्वेश्चंस देखो आप सबने पढ़े ही होंगे, नहीं पढ़े तो एक बार खुद पढ़ लेना क्वेश्चंस, मैं सॉल्व भी करवा रही हूँ सिर्फ यहाँ पर। इसमें एक अरेंजमेंट दी है जिसमें एन जो है मैग्नीट्यूड है नॉर्मल रिएक्शन का बिटवीन ब्लॉक एंड वेज। हमें क्या निकालना है, normal reaction between ground and wedge के बीच में जो है उसका मैग्नीट्यूड कितना होगा। इसे सॉल्व करो, ये यहाँ पर रखा है। इसमें देखो जो ये बॉक्स है इसकी जो मास है वो कहाँ लगेगा, नीचे स्मॉल एम जी, और जो इसका है कैपिट बड़े वाले का इसका कैपिटल एम जी नीचे। पहली चीज क्लियर, ये थीटा बना हुआ है, इसको रिजॉल्व कर लो, ये क्या आ गया M G sine theta M G cos theta, because this angle is theta. Now जो नॉर्मल रिएक्शन है N between wedge and box वो लगेगी इस साइड एन। अगर आप इसे बढ़ाते जाओगे तो ये इधर चली जाएगी, एंड इसे आप यहाँ पर रिजॉल्व करोगे तो ये आएगी N sine theta N cos theta. Now जो वेज, ये जो वेज है ये और ग्राउंड के बीच में जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स लगेगी वो लगेगी इस डायरेक्शन में, वो किसके इक्वल होएगी, जो वर्टिकली डाउनवर्ड फोर्सेस हैं वो क्या क्या है, N cos theta plus M G. तो ये तो हमारा बन गया था आंसर। इसी में एक और क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, what is the acceleration of the wedge या what is the acceleration of this. Actually यही पूछते हैं ज़्यादा।
निकालते कैसे हैं ये? अब देखो ये बॉक्स इसके ऊपर आएगा तो ये नीचे स्लाइड करेगा। जब ये नीचे की तरफ स्लाइड करना स्टार्ट करेगा तो इसकी वजह से ये इस तरफ स्लाइड करना स्टार्ट करेगा विद सम एक्सेलरेशन। वो फोर्स लगेगी इस पे, वो फोर्स क्या होगी, एम ए डैश, और किसके इक्वल होगी, इस तरफ जो भी फोर्सेस लग रही हैं, इस तरफ एक ही फोर्स लग रही है N sine theta, N sine theta के इक्वल होगी तो एक्सेलरेशन आ गई दिस। क्योंकि हर एक क्वेश्चन में आगे का भी देख ही लेना चाहिए थोड़ा सा, उससे हमारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाती है। नाउ 138 क्वेश्चन, ये क्वेश्चन सॉल्व करने का नहीं था, सिर्फ पढ़ने का था। इसमें बोला था कि एक वॉल है जो बहुत स्मूथ है और ए और बी है उसके ऊपर, उस पर फोर्स लग रही है। तो बताना था कि बी की वजह से ए पे जो फोर्स लग रही है, फ्रिक्शन है, वो इक्विलिब्रियम में होगा, मतलब कैसे होगा, किस डायरेक्शन में होगा। नाउ वन थिंग, अब जब ये वॉल है और ये ए, इसके ऊपर अटका कैसे हुआ है जब फ्रिक्शन ही नहीं है तो? जब फ्रिक्शन ही नहीं है तो इसके ऊपर अटक ही नहीं सकता, तो ये स्लिप हो जाएगा vertically downward due to gravity. अब जैसे ये स्लिप होगा ये भी नीचे की तरफ गिरेगा इसके साथ। इसकी वजह से विदाउट फ्रिक्शन की वजह से ये दोनों टच नहीं रख सकते, इसलिए ग्रेविटी की वजह से ये गिर जाएँगे और सिस्टम पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, इक्विलिब्रियम में रहेगा ही नहीं, ये चिपके हुए नहीं रहेंगे आपस में, कौन सी फ्रिक्शन और कौन सी फोर्स, तो पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम से बाहर निकल जाएगा। तो इसका फोर्थ आंसर आएगा the system can not remain in equilibrium, ऐसे रह ही नहीं सकता वो इक्विलिब्रियम में। 139 क्वेश्चन, ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अ, इसको एक बार समझ लेना ध्यान से, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा ईजी भी है। और इसमें बोला है कि एक फोर्स है एफ एक्स, किसी पार्टिकल पे रि-, अ, लग रही है जिसका वेट है, मास है वन के जी, उस पे जो पोटेंशियल एनर्जी है उसकी वो है दिस, इस तरह इक्वेशन में दी हुई है। उन्होंने बोला जब एक्स फाइव था तो उस पर काइनेटिक एनर्जी ट्वेंटी जूल है, तो हमें टर्निंग पॉइंट्स निकालने हैं मोशन के। अब ये क्वेश्चन वैसे तो ग्राफ बना के होगा, लेकिन मैंने बिना ग्राफ के भी ये क्वेश्चन निकाला है, तो वो देख लो कैसे। यू दिया हुआ आपके पास। अब देखो हमें जो है एक्स फाइव है, जब उस पर काइनेटिक एनर्जी दी है तो उस पर पोटेंशियल एनर्जी भी निकाल सकते हैं। इसमें फाइव पुट कर दो, इसको सॉल्व कर लेना इस तरह इक्वेशन को खोल के, ये आ जाएगा। अब यू फाइव कितना है, ट्वेंटी नाइन जूल, और उसी पे काइनेटिक एनर्जी कितनी है, ट्वेंटी जूल। अब जब एक कंजर्वेटिव फोर्स लग रही है सिस्टम के ऊपर, तो जो उसकी टोटल मैकेनिकल एनर्जी है वो हमेशा कंजर्व रहेगी। तो टोटल एनर्जी कितनी हो गई उसकी, twenty nine plus twenty, forty nine joule.
अब टर्निंग पॉइंट्स क्या होते हैं? अगर आप यू एक्स का ग्राफ निकालोगे तो वो कुछ इस तरह से बनेगा, ठीक है। यहाँ पर होगी एनर्जी, यहाँ पर होगा एक्स, ठीक है। अब जिस भी पॉइंट पे जो टोटल एनर्जी है 49, उसको ऐसे निकाल दोगे आप सीधी लाइन, तो वो इस पॉइंट पे कट करी और इस पॉइंट पे, तो ये जो दो पॉइंट्स होंगे this, these are the turning points. इसका मतलब साफ सुथरा क्या है, यू एक्स जब जब 49 जूल होगा तब तब एक्स को हम क्या बोलेंगे, टर्निंग पॉइंट बोलेंगे उसका। तो सीधा भी निकाल सकते हैं हम इसे बिना ग्राफ के। कैसे? अब जो ये इक्वेशन है हमारे पास, ये है क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसकी दो वैल्यू आएँगी। ये कब टर्निंग पॉइंट देगी, जब इसकी वैल्यू 49 के इक्वल होगी। कर दो इक्वल, हमारे पास इक्वेशन बच गई है। इसके रूट्स निकाल दो अब एक्स के। यहाँ पर एक्स के रूट कैसे निकलेंगे, minus B plus minus under root B square minus four A C by two A. ये आ गया plus four plus minus sixteen plus hundred by two. Solve भी करना है, एक रूट्स निकालने हैं, निकाल लो यहाँ से। ये कितना आ गया, under root one one six. Under root one one six जो है अप्रॉक्सीमेट टेन पॉइंट फाइव सिक्स के आसपास होता है। सिक्स भी ले लो क्योंकि आपको अप्रॉक्सीमेट आंसर चाहिए। सारी वैल्यूज तो सेम ही है ना क्वेश्चन में, देखो सारी वैल्यू सेम है, बस आपको वैल्यू नहीं निकालनी, आपको तो ये निकालना है कि पहला पॉइंट किसके आसपास है और दूसरा किसके। तो ये आ गया, इसको टू से डिवाइड कर दो दिस। अब एक बार प्लस का ले लो और एक बार नाइन माइनस का। एक बार क्या आ गया, two plus five by five point three कितना आ गया, सेवन पॉइंट थ्री। दूसरी बार क्या ले लो, two minus five point three कितना आ गया, थ्री पॉइंट थ्री। यानी कि एक पॉइंट है सेवन पॉइंट थ्री, एक पॉइंट है माइनस थ्री पॉइंट थ्री। इसके आसपास देख लो भाई। अब पह-, एक पॉइंट इन्होंने सेवन पॉइंट थ्री बताया, इन दोनों में है। दूसरा पॉइंट माइनस का, माइनस थ्री पॉइंट थ्री, यानी ये। तो these are the turning points, ठीक है। तो इसमें ग्राफ बनाने की ज़रूरत नहीं थी, ग्राफ बना के करते तब भी हो जाता, बट, अ, उस टाइम ग्राफ बनाना बहुत ही मतलब, अ, दो तीन मिनट में ग्राफ नहीं बन पाता ना प्रॉपर, तो इसलिए सॉल्व करना बेटर होगा। नाउ क्वेश्चन नंबर 140। अब इसमें इन्होंने हमें पता नहीं क्या समझा हुआ है htet वालों ने कि हम इंफॉर्मेशन भी खुद निकालेंगे आधी से ज़्यादा। तो लेट्स सी, देखो इसमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमें खुद से यूज़ करनी है। इन्होंने बोला है कि एक करंट है 1 एम्पियर का, एग्जिस्ट कर रहा है कॉपर वायर में, जिसका क्रॉस सेक्शन एरिया 1 एम एम स्क्वायर है। हमने बो-, उन्होंने बोला कि एक एटम को एक फ्री इलेक्ट्रॉन मान लो कि एक एटम के साथ एक इलेक्ट्रॉन फ्री है। कॉपर की डेंसिटी दी हुई है, हमें निकालना क्या है, ड्रिफ्ट स्पीड। नाउ करंट और ड्रिफ्ट स्पीड में जो फॉर्मूला होता है वो होता है ये, I is equal to N A Q V D. हमें वी डी निकालना है, I by N A Q. I दिया हुआ है, एन नहीं पता हमें, ए दिया हुआ है और क्यू क्या है, ई, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज है वो हमें पता होता है। तो एन निकालेंगे सबसे पहले। एन क्या होता है, number of atom by unit volume. Number of atom क्या होंगे, N naught by N, number of atoms कितने हो गए, एन नॉट, इसमें यूनिट वॉल्यूम क्या हो गया, M this, N naught by A क्या हो गया हमारे नंबर ऑफ एटम्स। तो यहाँ पर यूनिट वॉल्यूम क्या निकल गया हमारा, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, देखो साफ सुथरी बात है, मास बाय रो, ठीक है, प्लस एरिया का तो देख लो कॉन्सेप्ट आ गया, इसमें ये कट गया तो हमारे पास क्या बच गया, N naught rho by M. N naught क्या है, एवोगैड्रो नंबर, ये तो हमें पता होते हैं, six into ten power twenty three. Rho दिया हुआ है nine thousand, but M is the mass of the copper atom, sorry mass of the copper per unit mole. अब ये निकालना पड़ेगा, या ये याद रखो, ये याद तभी रह सकता है जब आपने इस टाइप का पहले कोई क्वेश्चन सॉल्व किया हो। तो ये जो चीज़ है ये हमें खुद से लेनी थी, क्वेश्चन में नहीं गिवन थी। तो यहाँ से एन निकल जाएगा, इसे पुट कर दो, यहाँ से वी डी निकल जाएगा हमारा, M V D is equal to point zero seven four. Solve कर लेना, सॉल्व करने में आई थिंक आपको कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं, बिकॉज मास्टर्स के स्टूडेंट्स हो, इतना तो कर ही लोगे। सो, ये थे हमारे 140 तक क्वेश्चंस। इसके बाद जो लास्ट 10 क्वेश्चंस रह गए हैं उसकी वीडियो आज ही अपलोड कर ही दूंगी मैं। उसके बाद बता देना भी कौन सा पेपर करना, अकॉर्डिंगली पेपर कर लेंगे, क्योंकि के वी एस और Dsssb की नोटिफिकेशन कभी भी आ सकती है, और उनकी नोटिफिकेशन आते ही फिर तो पेपर ही है, फिर तैयारी का टाइम ही नहीं मिलेगा। सो, अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट करो अपनी। And if you like, if you like the video please do subscribe the channel and stay connected. Thank you.